आदाब, नमस्कार और आप सभी का स्वागत है QNS न्यूज़ की इस पेशकश में और मैं हूं आंचल मिस्कीन। आज विश्लेषण के लिए जिस खबर को हम आपसे शेयर कर रहे हैं वो हमारे समाज में बसे करप्शन, ब्राइबरी यानी रिश्वत लेने के विकार के बारे में है। पर हाँ, आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमें अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमें फेसबुक, यूट्यूब और इंस्टाग्राम पर जाकर आप फॉलो और सब्सक्राइब कर सकते हैं और खबरों के ज़रिए हमसे जुड़े रह सकते हैं। तो चलिए अब हम हमारे आज के रिपोर्ट की बात करते हैं। कुछ दिन पहले खबर आई कि एंटी करप्शन ब्यूरो ने रेवेन्यू रिकॉर्ड्स में कुछ बदलाव करने के लिए रिश्वत लेने के जुर्म में हल्का डंगरपोरा बडगाम के पटवारी गुलजार अहमद को गिरफ्तार किया। एंटी करप्शन ब्यूरो में एक शिकायत दर्ज हुई कि हल्का डंगरपोरा बडगाम के पटवारी गुलजार अहमद ने किसी ज़मीन के कागज़ों की कार्यवाही करने के लिए दो हज़ार रुपये की रिश्वत मांगी। इस शिकायत के दर्ज होने के बाद एफआईआर रजिस्टर किया गया और तुरंत इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी गई। इन्वेस्टिगेशन के लिए एक ट्रैप टीम कंस्टिट्यूट की गई और इसी ट्रैप टीम ने रंगे हाथ एक न्यूट्रल विटनेस के सामने पटवारी गुलजार अहमद को रिश्वत लेते हुए पकड़ा और फिर अरेस्ट करके एसीबी टीम ने इस पटवारी को अपनी कस्टडी में लिया। दोस्तों, पटवारी का काम ग्राउंड लेवल का है तो ज़मीन से जुड़े डॉक्यूमेंटेशन का काम इन्हीं के हाथ रहता है। इनका लेना देना गरीब से गरीब तबके के लोगों के साथ भी रहता है। ऐसे में इन खबरों से ये बात तो क्लियरली सामने आ रही है कि ये पटवारी किस तरह अपनी ही ड्यूटी के लिए ऐसे गरीब लोगों से पैसा ऐंठता है। रिपोर्ट्स के मुताबिक ये बात सामने आई कि इन्हीं ऐंठे हुए पैसों से, रिश्वत के पैसों से इन्होंने अपनी कई इलीगल प्रॉपर्टीज खड़ी की। गरीबों के खून पसीने की कमाई सोफिस्टिकेटेडली लूट कर अपने बंगले खड़े किए, अपने लिए ऐशो आराम की जिंदगी पैदा की। इस तरह के रिश्वतखोर पटवारी लोगों का आराम और चैन रिश्वत के तौर पर लूट कर खुद के लिए आराम और सुकून वाली जिंदगी बना रहे हैं। हद तो यहाँ हुई कि पटवारी अब अपने काम के साथ साथ ब्रोकर का भी काम कर रहे हैं। ऐसे पटवारी कभी अपने दफ्तरों में नहीं मिलेंगे, पर ज़मीन के मामले में जिन लोगों की मोनोपोली है, जिनका स्टाइल माफिया स्टाइल जैसा है, उन्हीं के दफ्तरों में चाय पीते हुए मिलेंगे। म्यूटेशन डॉक्यूमेंटेशन के लिए जो फीस लगती है, अगर उस हिसाब से जाएंगे तो पटवारी कभी काम टाइम से नहीं करेगा और टालता जाएगा। पर वहीं अगर आप इनकी जेबों में हज़ार रुपया डाल दें तो पटवारी साहब बिना शेड्यूल के आपका काम चुटकी बजाकर कर देंगे। बस इनकी जेबें गर्म करने की देर है। ये तो इनफैक्ट एक माइंडसेट बन चुका है कि अगर काम के लिए जा रहे हैं तो कुछ पैसे पटवारी की जेब में सरका दो, फिर देखो काम कैसे होता है। इसके अलावा जैसे सभी सरकारी अफसरों और सरकारी कर्मचारियों के अटेंडेंस के लिए बायोमेट्रिक सिस्टम का चलन चल रहा है, उसी तरह इन पटवारियों के अटेंडेंस के लिए कोई बायोमेट्रिक सिस्टम क्यों नहीं है? लोग आना जाना करके अपना समय बर्बाद करते रहेंगे, पर कभी टाइम से पटवारी इनको नहीं मिलेगा। क्यों?
क्योंकि कोई पैरामीटर ही नहीं है इनकी हाजिरी चेक करने का। क्या इसी रिश्वतखोरी की नीयत से लोग पटवारी जैसे ओहदों पर आसीन होते हैं? मुझे पूरा यकीन है कि हमारी पेशकश को देखने वाले लोगों के भी ऐसे ही पटवारियों के साथ कुछ इसी तरह के एक्सपीरियंसेस रहे होंगे। यहाँ ज़रूरत इस बात की है कि सरकार इस बीमारी की जड़ तक जाकर इसका सल्यूशन निकाले ताकि गरीब तबके के लोगों को कुछ राहत पहुँच सके, वरना ऐसे पदाधिकारी, ऐसे रिश्वतखोर पटवारी इसी तरह अंडर द टेबल गरीबों की मेहनत की कमाई लूटते रहेंगे और पूरी गवर्नेंस का मुंह काला करते रहेंगे। इसी की तरह एक और खबर सामने आई। खबर ये है कि एआरटीओ कुपवाड़ा सहित दो और ऑफिशियल्स रिश्वत लेने के जुर्म में सस्पेंड किए गए। वाकई में बहुत ही शर्मनाक बात है कि किस तरह अपने पद का गलत इस्तेमाल करके ऐसे पदाधिकारी लोगों को हरास कर रहे हैं। यहाँ ये भी कहना ज़रूरी है कि सरकार मसला नज़र में आते ही एक्शन में आ रही है। ये बात साबित कर रही है कि किसी को भी छोड़ा नहीं जाएगा, फिर चाहे वो एक आम कर्मचारी हो या फिर कोई ओहदेदार अफसर। दोस्तों, इतने शॉर्ट ड्यूरेशन में जिस तरह तेज़ रफ्तार से रिश्वत लेते हुए अफसरों के पकड़े जाने की खबरें सामने आ रही हैं, उससे ये बात तो साफ है कि किसी भी हाल में रिश्वत लेने की बुराई कम नहीं हुई है। ये आज की बात नहीं है। तो जिसने भी इस सिचुएशन को फेस किया होगा, सो लेट्स बी ऑनेस्ट कि अगर वो फाइनेंशियली वेल ऑफ है तो उसे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ा होगा। पर हाँ, जो फाइनेंशियली वीक है, गरीब है या गरीबी से जूझ रहा है या लोअर मिडिल क्लास का है, जहाँ हैंड टू माउथ वाला सिस्टम है, उसके लिए ये जीने मरने की हालत पैदा कर देता होगा। काम अटका पड़ा हुआ है और उसे निकलवाने के लिए पैसे नहीं। कहीं रिश्वत हज़ार दो हज़ार की मांगी जाती है, कहीं पचास हज़ार की और कहीं लाखों की। मांगने वाला अफसर तो मांग लेता है, पर वो ये नहीं सोचता कि अगर वो रिश्वत देने वाले की जगह होता और फाइनेंशियल क्रंच से गुजर रहा होता तो उस पर क्या बीत रही होती। क्योंकि वो प्रिविलेज्ड है तो वो ऐसा क्यों ही सोचे। अपनी पोस्ट का, अपने ओहदे का फ़ायदा लोगों तक पहुंचाने की जगह अपने ओहदे का गलत फ़ायदा उठाते हैं ऐसे लालची अफसर। सरकार इनकी नियुक्ति करती है ताकि ये सरकार के रिप्रेजेंटेटिव्स बनकर लोगों के बीच सरकारी फ़ायदे लोगों तक पहुंचाएं, क्योंकि कहते हैं ना, government is of the people, by the people and for the people. पर यहाँ ग्राउंड लेवल पर काम करने वाले अधिकारी इसी तरह के पटवारी इसकी डेफिनेशन ही चेंज करने में लगे हैं। ऐसे लालची अधिकारी गवर्नेंस को for their privilege and according to their privilege मानकर चल रहे हैं और अपनी जेबें भर रहे हैं। एक पटवारी की हर महीने की सैलरी 25 से अस्सी हज़ार तक की हो जाती है जो सरकार इन्हें देती है, पर इनका लालच इस तरह हदें पार कर चुका होता है कि इनका इतने से मन ही नहीं भरता और ये इस तरह रिश्वत का सहारा लेकर अपना बैंक बैलेंस बढ़ाते हैं। गरीबों के जेब से पैसा निकालकर अपने महल खड़े करते हैं। रिश्वत का सिर्फ यही एक लेवल नहीं है, हम सभी जानते हैं कि रिश्वत कई अलग-अलग लेवल्स पर सर्कुलेट होता है। पर हाँ, यहाँ ये ज़रूर कहना होगा कि गवर्नेंस में कई ऐसे ईमानदार अफसर भी हैं जो पूरी ईमानदारी से अपना काम करते हैं, तभी गवर्नेंस का कॉन्सेप्ट अभी भी इंटैक्ट है। पर यह भी देखा गया है कि ऐसे ईमानदार अफसरों की वर्किंग पर भी लालची अफसरों का एक अपर हैंड रहता है और ऐसे में उनके लिए काम करना मुश्किल हो जाता है। ईमानदार अफसर सख्त होगा और लालची अफसर की जेब में आप बस पाँच सौ रुपया डाल दो, वो उसी से अपना ईमान बेच आएगा। तो कहाँ की अफसरी, कहाँ की औहदेदारी? खैर, दुख इस बात का है कि आज भी हमारा समाज, हमारे समाज के लोग रिश्वत के विकार के बोझ से झुके हुए हैं। जैसे कि हमने पहले ही कहा, एसीबी और सरकार अच्छा काम कर रही है, इसमें कोई शक नहीं, पर ये भी वही कार्यवाही कर सकते हैं जहां केस या कंप्लेंट रिपोर्ट हो रही हो। कई ऐसे केसेस हैं जो रिपोर्ट ही नहीं होते, कभी सामने ही नहीं आते। ऐसे में कैसे इस बुराई को कम किया जा सकेगा? यहाँ जितना सरकार का एडमिनिस्ट्रेशन का रोल है, उतना ही हमारा भी है। हमें भी बिना डरे सबके सामने आना होगा और सरकार के कानों तक बात पहुंचानी होगी। और जैसे कि हमने शुरू में ही कहा, सरकार को जल्द से जल्द इस प्रॉब्लम का निचोड़ ढूंढना ही होगा, वरना पटवारी और एआरटीओ कुपवाड़ा जैसे कई अफसरों की लालच की चक्की में गरीब आम आदमी ही पिसता रहेगा। तो इसी बात के साथ दोस्तों, हमारी आज की इस पेशकश में सिर्फ इतना ही। हम फिर हाजिर होंगे आप सभी के सामने किसी और रिपोर्ट के साथ। तब तक के लिए बाकी खबरों के लिए आप सभी बने रहिए QNS न्यूज़ के साथ और मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।